हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विपिन गिरी और आप देख रहे हैं Indian Comics Universe. तो आज की कॉमिक्स है AAKHIRI SERIES का सेकंड पार्ट PARKALON KI DHARTI. तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। पूर्व सार। एक अज्ञात विस्फोट के बाद जागे dhurva और परमाणु ये देखकर हैरान रह जाते हैं कि धरती पर से उन दोनों के अलावा सभी लोग, पशु पक्षी इत्यादि गायब हो चुके हैं। टेम्परेरी मेमोरी लॉस से जूझते dhurva और परमाणु अपने अलावा धरती पर बचे दूसरे जीवन की तलाश में अमेज़न के जंगलों में पहुंच जाते हैं, जहां उनकी मुठभेड़ विचित्र जीवों और धरती पर उन्हें ही तलाशते हुए पहुंचे पर गहरियों से होती है। पर ग्रही उनसे परास्त होकर गायब हो जाते हैं और परमाणु अपने भीतर कुछ अनोखी शक्तियों का संचार महसूस करता है, जो कि उसे और dhurva को पलक झपकते ही अमेज़न से मैक्सिको पहुंचा देती है, जहां एक घोर आचार्य उनकी प्रतीक्षा कर रहा है। विस्तृत कथा हेतु इस श्रृंखला का प्रथम अंक आखिरी रक्षक पढ़े, जो कि आपको वीडियो इसी चैनल पर मिल जाएगा। कहीं किसी दूसरे ग्रह पर। यह कहाँ आ गए हम? हम यहाँ कैसे? मैं तो घर पर बैठा मैच देख रहा था कि अचानक आके चौंधिया देने वाली तीर प्रकाश के साथ एक जोरदार धमाका हुआ। उसके बाद क्या हुआ कुछ याद नहीं। यहाँ चारों ओर देखो, धरती, चट्टाने सब कुछ नीले हैं, जैसे कि हम लोग पृथ्वी पर नहीं किसी और ग्रह पर हैं। अरे ये धरती भूकंप की तरह क्यों कांपने लगी? हे भगवान, ऐसा लगता है जैसे समूची पृथ्वी के जानवरों का झुंड हम पर चढ़ाई करने वाला है। ऐसा लगता है जैसे ये सभी किसी चीज से भयभीत होकर भाग रहे हैं, पर इतने बड़े झुंड को कौन भयभीत कर सकता है? हे भगवान, तो इनसे भयभीत होकर भाग रहे हैं वे जानवर। भागना तो हम लोगों को भी पड़ेगा, वरना या तो जानवर रोन डालेंगे या फिर ये एलियन डायनासोर हमें अपना शिकार बना लेंगे। ओह, ये कैसा नरभक्षी पेड़ है जो धरती से निकलकर हमें शिकार बना रहा है। ये पेड़ और लताएं तो किसी प्रकार की जहरीली गैस भी छोड़ रही हैं। इस दो तरफा मौत से हमें अब कोई नहीं बचा सकता। तभी वहां से एक आवाज आती है, हे भेड़िया द मदद। और हम देखते हैं वहां पर भेड़िया को। अब तक मुझे स्थिति पूर्णतः समझ नहीं आ रही थी, इसलिए मैं शांत था, परंतु इन विचित्र पशुओं व नरभक्षी पेड़ों की निरीह लोगों को नुकसान नहीं पहुंचाने देगा भेड़िया।
यह कौन है? जो भी है हमारे लिए तो मसीहा बनकर आया है। आओ आओ शैतानों, अच्छे से लपेट लो भेड़िया को अपने बंधनों में। पूंछ आजाद छोड़ दी, बस यही गलती कर गए ना। अब गलती का खामियाजा तो भुगतना ही पड़ेगा। उफ, इन विशाल काओं को तो भूल ही गया था मैं। सर्वप्रथम मुझे यहाँ उपस्थित सभी मानवों को सुरक्षित स्थान पर पहुँचाना होगा, परंतु इस विचित्र धरती पर सुरक्षित स्थान कहाँ तलाशूं? उफ, इनकी संख्या बढ़ती जा रही है, मुझे शीघ्रता से कोई उपाय सोचना होगा। अन्यथा इनकी बहुगुणित संख्या पर काबू पाना मेरे लिए भी दुष्कर हो जाएगा। ओह, यह क्या? मुझे ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे ये विचित्र नीली धरती हमारे भूमंडल के वायु कणों को ठोस रूप में निर्मित कर रही है। तभी वहां पर shakti आ जाती है। तुम बिल्कुल सही समझे भेड़िया, इस ग्रह की धरती ठोस ऑक्सीजन कणों से बनी हुई है, जबकि वायुमंडल जहरीली कैलोरीन गैस से निर्मित है। shakti, यहाँ की धरती के गर्भ में ये मानव सुरक्षित रह सकते हैं। ये डायनासोर अपने विशालकाय रूप के कारण वायुमंडल की कैलोरीन में सांस लेते हैं। धरती के नीचे की शुद्ध ऑक्सीजन में इनका दम घुट जाएगा। वाकई इस गड्ढे में तुम्हारे द्वारा फेंका गया विशालकाय ऐसी तड़प तड़प कर मर गया जैसे उसे श्वास ही नहीं आ रहा। जल्दी करो भेड़िया, सभी मानवों को इस गहरे क्रेटर में उतारना होगा। जब तक हम इस आपदा का कोई स्थायी हल नहीं ढूंढ लेते, आप सभी लोग यहाँ पर सुरक्षित रहेंगे। सभी लोगों को सुरक्षित नीचे पहुंचा दिया। हम दोनों को ऊपर रहकर ही इनका मुकाबला करना होगा। अपने एनिमल इंस्टिंक्ट के कारण यह डायनासोर जरूर क्रेटर में मौजूद लोगों की ओर लपकेंगे। धड़ाक! भले ही नीचे हम दम घुटने से मर जाएं, पर नीचे मौजूद लोग इनके विशालकाय शरीर के नीचे दब सकते हैं। अरे, अचानक ये हम पर आक्रमण करना बंद करके इस प्रकार चिंघाड़ने क्यों लगे? ऐसा लगता है जैसे वे किसी को पुकार रहे हों, शायद अपने साथियों को। हे भगवान, उधर देखो भेड़िया, वे अपने साथियों को नहीं अपने मालिकों को पुकार रहे हैं। हे भेड़िया देवता, अब तू ही मदद कर। इधर मैक्सिको में यदि वे पर गहरी अचानक गायब नहीं हो गए होते तो शायद हमारे अनसुलझे सवालों के जवाब मिल जाते।
जीवन संकेत इन जंगलों से आ रहे हैं dhurva, शायद किसी जंगली कबीले को। निश्चित रहो परमाणु, यदि कोई आसपास जीवन है तो हमारे सवालों के जवाब जल्द ही मिल जाएंगे। ओ my God, यह कोई सामान्य जंगली कबीला नहीं परमाणु, यह तो कोई परग्रही आदिवासी कबीला लगता है। वे किसी परग्रही जानवर का शिकार कर रहे हैं। यह सब क्या हो रहा है? तो सभी अभी पिछले परग्रही का चक्कर समझ में आया ही नहीं कि नई मुसीबत खड़ी हो गई। मुसीबत सिर्फ खड़ी नहीं हुई परमाणु, हम पर हमला करने को भी दौड़ पड़ी है। देखने में तो आम पाषाण युगीन वाले लगते हैं इनके हथियार। स्कल्ड मिसाइलों की तरह हमारा पीछा कर रहे हैं। वो मिसाइल नमूना हथियार परमाणु का पीछा करते हैं, पर परमाणु अपनी परमाणु ऊर्जा से उन हथियारों को नष्ट कर देता है। हे परग्रही जोड़ और डेरस भिन्न है परमाणु, उन्हें यहाँ सांस लेने में दिक्कत हो रही थी, परंतु शिकारी भेड़िया जैसी इनकी फुर्ती और इनके हिंसक भावों से साफ पता चल रहा है कि इन्हें यहाँ के वातावरण में कोई दिक्कत नहीं है। ये हमारे लिए एक दिक्कत की बात है। ये तो वाकई शिकारी भेड़ियों की तरह वार कर रहे हैं, जरा सी चूक और ये हमें फाड़ डालेंगे। उफ परमाणु, तुम्हारा खून ये तो रेडियम की तरह चमक रहा है। हे भगवान, यह क्या है? इनसे भयभीत होकर फिलहाल परग्रही आदिवासी भी नतमस्तक हो गए हैं। ये तो कई सौ मील लंबी उल्काएं हैं, पर ये अचानक हवा में कहाँ से पैदा हो गईं? इनके पैदा होने की चिंता छोड़ो dhurva, चिंता इस बात की करो कि यदि ये उल्काएं पृथ्वी से टकरा गईं तो पूरी पृथ्वी का अस्तित्व मिट जाएगा। पर हम उल्काओं को मुकाबला कैसे कर सकते हैं परमाणु? कोशिश तो करनी ही होगी dhurva, अपनी आखिरी सांस तक पृथ्वी को बचाने की कोशिश करनी होगी। मैं पिछले कुछ समय से सारी परिस्थितियों का अवलोकन कर रही हूँ। अब तक मैं असमंजस में थी कि इनके मामले में हस्तक्षेप करूँ या न करूँ। उधर कोई उनको dhurva और परमाणु को देख रहा था। परमाणु उड़ चला था उन उल्काऊ पिंडों की तरफ, परंतु अब मुझे हस्तक्षेप करना ही पड़ेगा। इन वृद्धाकार उल्काओं को एक साथ नहीं रोक सकता मैं। यदि आश्चर्यजनक रूप से मेरी शक्ति 1000 गुना नहीं बढ़ गई होती तो इन उल्काओं के प्रचंड ताप वेग के सामने मेरा इतना ठहर पाना भी संभव ना होता। परमाणु के प्रयास से उल्का की सिर्फ गति ही कम हो रही थी। उन उल्काओं को रोकने का एक प्लान तो है दिमाग में, पर मैं उसे परमाणु तक कैसे पहुंचाऊं? मैं तुमसे मानसिक संपर्क कैसे स्थापित कर पा रहा हूं ये मैं भी नहीं जानता, पर मैं तुम्हें सुन सकता हूं dhurva.
ओह ठीक है, मेरी बात ध्यान से सुनो परमाणु। अब जबकि तुम प्रकाश गति से उड़ सकते हो, तुम्हें अपनी इस शक्ति का प्रयोग कर उल्काओं के चारों ओर प्रकाश गति से घूमना होगा। इस तीव्र वेग से वह घर्षण से पहले से तापयुक्त उल्काओं की आवरणिक संरचना कमजोर हो जाएगी, जिससे कि तुम्हारा प्रकाश वेग से उड़ता शरीर इन उल्काओं को आसानी से काट सकेगा। तुम्हें उन सभी उल्काओं को छोटे खंडों में विभाजित करना होगा। छोटे खंडों में आवरणिक विखंडन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। हफ, इस गति का दबाव आसानी होता जा रहा है। हफ, ऐसा लगता है कि शरीर की सभी नसें एक साथ फट पड़ेंगी, परंतु मुझे अपनी समस्त इच्छा शक्ति को झोंकनी पड़ेगी, वरना अनर्थ हो जाएगा जो परमाणु जीते जी नहीं होने देगा। यहाँ से वास्तविक दुष्कर कार्य शुरू होता है। परमाणु, तुम्हारी अन्य शक्तियों की तरह ही तुम्हारी एटॉमिक फ्रेगमेंटेशन पावर भी एम्पलीफाई हो चुकी है। तुम्हें उसका प्रयोग कर पुनर्विघटित होते खंडों को पूर्णतः आवरणिक रूप में विखंडित करना होगा। उससे पूर्व ही तुम्हें प्रकाश गति से अंतरिक्ष में पहुंचना होगा। उल्का खंडों के सामान्य रूप में आने से पूर्व ही सूर्य के जितने करीब पहुंच सको पहुंचो। प्लान तो तुम्हारा बढ़िया है ध्रुव, पर काम ही कर रहा है, लेकिन एटॉमिक फ्रेगमेंटेशन को अधिक समय तक कंट्रोल नहीं कर सकता। उल्का खंड पुनः सामान्य रूप में आकर पृथ्वी पर गिरने लगेंगे। ओह, अब तुम्हारा प्लान मुझे समझ में आ रहा है। सूर्य का गुरुत्वाकर्षण इन एटॉमिक चार्ज उल्का खंडों को अपनी ओर खींच लेगा। हाँ परमाणु, परंतु वह गुरुत्वाकर्षण तुम्हें भी अपनी ओर खींचेगा और इस समय तुम्हारे भीतर इतनी आवरणिक ऊर्जा है जो कि इस स्थिति में तुम्हारे शरीर को एटॉमिक बम की तरह फाड़ सकती है। तुम्हें फौरन वहां से निकलना होगा। ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे मेरा शरीर सैकड़ों भट्टियों के एक साथ जल रहा हो, जिससे एक साथ कई ग्रहों का दबाव मेरे शरीर पर पड़ रहा हो। अपने शरीर के भीतर एक साथ सैकड़ों सूर्यों का ताप प्रस्फुट होते महसूस हो रहा है मुझे। मैं अपने होश कायम नहीं। परमाणु नीचे गिरने लगा। परमाणु से मेरा मानसिक संपर्क टूट गया। शायद परमाणु बेहोश हो गया है, पर इस ऊंचाई से गिरकर तो उसका शरीर खील खील हो जाएगा। कैसे बचाऊं परमाणु को? परमाणु को बेहोश शरीर मेरी पहुंच से बहुत दूर है। मैं समय रहते उस तक नहीं पहुंच सकता। नहीं, अरे यह क्या? परमाणु का शरीर धरती से जहां टकराया, ऐसा लगता है जैसे वहां धरती ठोस ना होकर गद्देदार एयर बैग हो। पर यह जादू कैसे हुआ?
क्योंकि मैंने धरती के उस हिस्से पर की आवरणिक संरचना बदल दी थी। अगर मैं ऐसा नहीं करती तो वो उत्तरजीवी भूमि से टकराकर का कुछ नहीं बिगड़ने वाला था। अलबत्ता आसपास हजारों वर्ग किलोमीटर क्षेत्र भीषण विस्फोट से तबाह अवश्य हो जाता। कौन हो तुम? मेरा नाम कारा है dhurva, और मैं शायद इकलौती प्राणी हूँ जो तुम्हें वह पूरे ब्रह्मांड को इस मुश्किल से निकाल सके जो तुमने और इस उत्तरजीवी ने खड़ी करी है। तो तुम मेरा नाम भी जानती हो? जीवित प्राणियों के मस्तिष्क की समस्त जानकारी एक्सेस करने की क्षमता है मुझमें। मैं तुम्हारे जीवन की हर घटना तुम्हारे मस्तिष्क में पढ़ सकती हूँ। जिन घटनाओं का स्मरण तुम्हें नहीं, तुम्हें है भी नहीं। यानी तुम जानती हो कि किस घटना ने पृथ्वी को बियाबान बना दिया। हाँ, पर मेरी शक्तियां सिर्फ मस्तिष्क पढ़ने तक सीमित नहीं हैं। मैं उस कॉस्मिक इनबैलेंस को भी देख सकती हूँ जो कि पृथ्वी से जीवित प्राणियों के ट्रांसफ्यूजन से उत्पन्न हुआ था। एक मिनट, ट्रांसफ्यूजन से तुम्हारा क्या मतलब है? तुमने और तुम्हारे साथी ने एक ऐसी अलौकिक ऊर्जा शक्ति के साथ छेड़छाड़ की है जिसे संभाल पाने की क्षमता मानवों में नहीं है। तुम्हारी इस बेवकूफ़ी से वह ऊर्जा अनियंत्रित हो गई और ब्रह्मांड में कॉस्मिक इनबैलेंस की स्थिति उत्पन्न हो गई। किस प्रकार का कॉस्मिक इनबैलेंस? तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारे ग्रह के मनुष्य, जीव जंतु सभी कहाँ गायब हो गए? मैं नहीं जानता। कॉस्मिक इनबैलेंस के कारण जिस प्रकार दूसरे ग्रहों के प्राणियों का ट्रांसफ्यूजन पृथ्वी पर हो रहा है, उसी तरह पृथ्वी वासियों का भी ट्रांसफ्यूजन ब्रह्मांड के अन्य ग्रहों पर हो रहा है जो कि सुदूर आकाशगंगाओं में स्थित है। तभी हम देखते हैं स्टील और doga को किसी और ग्रह पर। हम कहाँ तक ऐसे ही अंधाधुंध फायरिंग करते रहेंगे? doga बोलता है, जब तक धातु व जीवित कोशिकाओं से निर्मित ये विचित्र प्राणी खत्म नहीं हो जाते या हमारे कारतूस खत्म नहीं हो जाते, ठोकते रहो। हमारे रहते ये कमीने एलियंस पृथ्वी वासियों को तो क्या पृथ्वी की एक चींटी को भी नहीं मार पाएंगे। धाएं बूम। बचो doga, इनके हथियार हमसे कहीं ज्यादा मारक और एडवांस है। इनके वारों का हल्का सा भी स्पर्श हमें घायल नहीं करेगा, फौरन राख कर देगा। इनका एडवांस होना ही इनके लिए घातक सिद्ध होगा। स्टील, इनके वार करने की प्रक्रिया पर ध्यान दो। जिस तरह गोलियां चलाते समय शरीर की सारी नसें रक्तचाप बढ़ाने में तन जाती हैं और मांसपेशियां कस जाती हैं, वैसे ही वार करते समय इन मशीनी प्राणियों की नसें जैसे तार व कोशिकाएं भी तन रही हैं।
यानी कि ये तार दरअसल इनके शरीर का ब्लड सर्कुलेशन करने वाली नसें हैं, इन्हें निशाना बनाओ। मशीनी शरीर की नसें फटते ही इनका ब्लड सर्कुलेशन ठप हो जाएगा। और ये भी एक्सीलेंट आइडिया doga, ये नष्ट हो रहे हैं। बड़ाम बड़ूम। ये परग्रही पृथ्वीवासी किन हथियारों का प्रयोग कर रहे हैं जिनका सामना हमारी सबसे एडवांस कॉम बैटल फोर्स भी नहीं कर पा रही। ये हजारों साल पिछड़ी पद्धति के हथियारों का प्रयोग कर रहे हैं सर मैक्रोबोट। इनके हथियार कॉम्प्रेंडेड एयर प्रेशर से धातु व ज्वलनशील विस्फोटों को छल्ले छोड़ रहे हैं। क्या कह रहे हो बर्ट ऑनिक? हजारों वर्ष पिछड़ी पद्धति के हथियार भला इस आकाशगंगा के सबसे एडवांस कॉम्बैटर्स को कैसे नष्ट कर सकते हैं? क्योंकि समय के साथ अपनी सुरक्षा व मारक प्रणालियों को हमने इतना एडवांस कर लिया है कि ये विचार कभी आया ही नहीं कि इन भूले बिसरे हथियारों, जिनसे कि अब इस ग्रह के बच्चे भी वाकिफ नहीं है, खुद को बचाने की जरूरत पड़ेगी। अब हथियारों के रूप में सिर्फ ब्रह्मांड की विभिन्न ऊर्जा शक्तियों का ही प्रयोग होता है। ब्रह्मांड की कोई भी ऊर्जा शक्ति हमारे कॉम्बैटर्स के शरीर को नहीं भेद सकती, पर इनके हथियारों के आगे हमारी कोई विसात नहीं। यानी ये अदने मनुष्य अपने पिछड़े हथियारों से हमारे पूरे ग्रह को समाप्त कर सकते हैं। अफसोस, परंतु यही सच है सर मैक्रोबोट। शत्रु अपेक्षा से अधिक शक्तिशाली हो जाए तो उससे संधि करने में ही भलाई होती है। सर मैक्रोबोट, वैसे भी पृथ्वीवासी से हमारी कोई निजी शत्रुता नहीं है। तुम ठीक कह रहे हो बर्ट ऑनिक, हमें इन पृथ्वीवासियों से संधि कर लेनी चाहिए। रुक जाओ मानवो, हम हिंसा नहीं शांति चाहते हैं। अपने अग्नेयास्त्रों का प्रयोग बंद कर दो। हम वादा करते हैं कि तुम पर या अन्य किसी भी पृथ्वीवासी पर कोई आक्रमण नहीं करेंगे। धरती से गायब हुए ब्रह्मांड रक्षक और विश्व आबादी ब्रह्मांड के विभिन्न दुर्गम ग्रहों पर कैसे पहुंचे, ब्रह्मांड की अनियंत्रित होती शक्तियां और विभिन्न पराग्रहीय सभ्यताओं की धरती पर प्रकट होने का क्या संबंध है? कारा मित्र है या षड्यंत्रकारी? कहानी जारी रहेगी ब्रह्मांड के योद्धा में। तो गाइस, ये था AAKHIRI SERIES का सेकंड पार्ट PARKALON KI DHARTI। तो इस AAKHIRI SERIES के थर्ड पार्ट में हम जल्द ही मिलेंगे, जो कि है ब्रह्मांड के योद्धा। तो गाइस, ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन घंटे को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको आगे आने वाली कहानी का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए चलते ही मिलते हैं अगली comics में। Thank you.